Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number eight. Find the volume of a cylinder the diameter of whose base is seven centimetre and height being sixty centimetre. Also find the capacity of the cylinder in litres. Solution. देखिए यहाँ पर Volume आपको फाइंड करना है cylinder का, तो Volume निकालने के लिए आपको चाहिए रेडियस और हाइट, क्योंकि फार्मूला होता है इसका pi r square, pi r square h. तो रेडियस और हाइट चाहिए। तो diameter दिया हुआ है बेस का सेवन सेंटीमीटर, तो diameter से निकल जाएगा रेडियस, ठीक है, diameter का आधा हो जाएगा। एंड हाइट दे दिया है सिक्सटी सेंटीमीटर, तो हाइट भी यूज करते हैं, तो ये निकल जाएगा। उसके बाद क्या करना है, find the capacity of the cylinder in litres. देखिए कैपेसिटी का मतलब होता है वही चीज़, बस लीटर में निकालने के लिए बोल रहा है ना, तो लीटर में जब कोई चीज़ निकलती है तो उसको हम बोलते हैं क्षमता या फिर कैपेसिटी, कितना कैपेसिटी है। तो कैपेसिटी उतना ही होता है किसी cylinder का जितना उसका Volume होता है। तो इसी Volume को बस बोल रहा है कि Volume का यूनिट जो है चेंज करके लीटर में कर दीजिए, ओके, और कुछ नहीं बोला। चलिए हम सॉल्व करते हैं। पहले निकाल लेते हैं Volume ऑफ the cylinder. तो हम इसमें diameter यहाँ पर दिया हुआ है, तो पहले यहाँ पर कर लेते हैं diameter, diameter of the base इसको दिया हुआ है सेवन सेंटीमीटर। यहाँ से हम निकाल सकते हैं radius, radius of the base इसको हो जाएगा सेवन बाई टू सेंटीमीटर। और हाइट आपको पता ही है, height of the cylinder and it is given as a sixty centimetre. Okay, अब निकाल सकते हैं Volume. तो now so volume of the cylinder, volume of the cylinder is equal to क्या हो जाएगा, pi r square h. Pi की वैल्यू जो है twenty two by seven use करेंगे, और रेडियस की वैल्यू जो है यहाँ पर जो हमने निकाला है अभी सेवन बाई टू, तो ये हो जाएगा सेवन बाई टू का whole square into h. H means sixty आपका हो जाएगा, यहाँ पर सिक्सटी मैंने लिखा है, तो ये हो जाएगा सिक्सटी सेंटीमीटर। तो सॉल्व करेंगे मिलेगा twenty two by seven multiplied by, इसको थोड़ा सा हम सेवन बाई टू को दो बार लिख लेंगे, seven by two into seven by two into ये सिक्सटी को सिक्सटी लिखेंगे। अब यहाँ पर देखिए सेवन से सेवन जा सेवन और सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर टू से कटेगा तो टू वन जा टू, टू वन जा टू, और यहाँ से टू वन जा टू, और ये कटेगा तो थर्टी हो जाएगा ये। मतलब फाइनली ये सिंपल हो गया, मतलब कि सेवन बचा है और इलेवन बचा है और ये थर्टी बचा है। तो सेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन और सेवेंटी सेवन में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा seventy seven into thirty means ये आ जाएगा ज़ीरो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन का वन और two carry over three seven जा twenty one twenty one and two twenty three. तो ये आ जाएगा two thousand three hundred ten centi क्या आ जाएगा क्यूब है ना, Volume है तो Volume सेंटीमीटर सब निकाल रहे हैं तो सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। हमें निकालना क्या है आप सेकेंड की find the capacity of the cylinder in litres, मतलब कि capacity, what is the capacity. तो यहाँ लिखेंगे कि capacity, capacity of the cylinder in litres, of the cylinder in litres is equal to क्या, volume of the cylinder in litres is equal to volume of the cylinder in litres. Cylinder का जो Volume होता है लीटर में निकाल लेंगे यदि हम, जैसे यहाँ पर सेंटीमीटर क्यूब निकाले हैं, अब इसका यूनिट चेंज करके हम निकाल लें लीटर में, तो वही चीज़ को बोलते हैं capacity of the cylinder in litres. ठीक है, मतलब वही लीटर में निकालना है बस। कैपेसिटी और Volume दोनों सेम क्वांटिटी है, मतलब सेम मीनिंग के अनुसार सेम मीनिंग के साथ यूज होते हैं। तो यहाँ पर कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पर ये जो दिया है सेंटीमीटर क्यूब में, हम इसको चेंज करना चाहते हैं किसमें, और लीटर में, तो कैसे करेंगे। आपको एक बात याद होनी चाहिए, ये जो सीक्वेंस है वो याद कर लीजिए। वन किलोमीटर के बाद आता है वन डेकामीटर, उसके बाद आता है one, one kilometre, one hectometre, sorry ये छूट के बीच में वन, उसके बाद आता है यहाँ पर वन हेक्टोमीटर एच एम, उसके बाद आता है one decametre D A M, उसके बाद आता है वन मीटर, उसके बाद आता है वन डेसीमीटर, उसके बाद आता है वन सेंटीमीटर, उसके बाद आता है वन मिलीमीटर। ये जो सीक्वेंस है वो एकदम याद रखिए। और इसमें जब ऊपर से नीचे आते हैं ना, तो जो यूनिट का जो अमाउंट है वो टेन टाइम्स घटता जाता है। ठीक है, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, डेसीमीटर जो है ना, डेसीमीटर, डेसीमीटर का जब हम यहाँ पर निकालते हैं डेसीमीटर क्यूब, तो इसी को बोलते हैं वन लीटर, यही आपके बराबर होता है वन लीटर के। ठीक है, मतलब कि यदि आपको डेसीमीटर क्यूब दिया रहेगा, जैसे मैं लिख दूं यहाँ पर ट्वेंटी डेसीमीटर क्यूब ऐसा लिखा रहेगा, तो यही इक्वल होगा ट्वेंटी लीटर के। बात समझ में आ रही है? मतलब ट्वेंटी डेसीमीटर क्यूब जो है इक्वल है ट्वेंटी लीटर के। तो इसका मतलब कि यदि सेंटीमीटर क्यूब दिया हुआ है, यदि हम इसको सेंटीमीटर, सेंटीमीटर क्यूब को हम डेसीमीटर क्यूब कर दें तो हमारा लीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, है कि नहीं? तो हम क्या करेंगे कि इसी सीक्वेंस में देखिए यहाँ पर डेसीमीटर सेंटीमीटर में दिया हुआ है, यहाँ पर सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर को कन्वर्ट कर देंगे यदि हम डेसीमीटर में, तो ये सेंटीमीटर क्यूब जो है डेसीमीटर क्यूब में कन्वर्ट हो जाएगा। तो कैसे करेंगे कन्वर्ट? तो देखिए यहाँ पर ये जो सीक्वेंस है उसमें यदि हम नीचे से ऊपर जाते हैं, मतलब कि वन सेंटीमीटर बराबर कितना डेसीमीटर, मतलब देखिए नीचे हम सेंटीमीटर से क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं डेसीमीटर में, सेंटीमीटर से डेसीमीटर में चेंज कर रहे हैं, इसलिए नीचे से ऊपर जा रहे हैं। यदि ऐसा कर रहे हैं तो हमें टेन से डिवाइड करके करना है, मीन्स वन सेंटीमीटर इक्वल टू हो जाएगा वन अपान टेन डेसीमीटर, मतलब कि वन सेंटीमीटर बराबर लिख सकते हैं वन अपान टेन डेसीमीटर, ठीक है। और इसी वैल्यू को हम यहाँ रख देंगे सेंटीमीटर के जगह पे, तो हमारा डेसीमीटर में आ जाएगा। तो यहाँ लिख देंगे यहाँ पे two thousand three hundred ten centimetre cube is equal to हो जाएगा two thousand three hundred ten, और सेंटीमीटर के जगह पे लिख देंगे वन अपान टेन डेसीमीटर का होल क्यूब, राइट। तो अब जो है यहाँ पर सॉल्व करने में मिलेगा two thousand three hundred ten into, यहाँ पर देखिए क्यूब करना है तो तीनों में क्यूब करेंगे तो यहाँ पे डेसीमीटर क्यूब तो हो जाएगा ऊपर, लेकिन डिवाइड में आ जाएगा टेन का क्यूब, टेन का क्यूब मतलब कि वन थाउजेंड, ठीक है। यहाँ जीरो जीरो कैंसिल आउट हो गया, और यहाँ पे दो जीरो हैं तो यहाँ पे डेसिमल आगे बढ़ जाएगा, मीन्स दो डेसिमल आगे बढ़ेगा तो एक बार डेसिमल यहाँ आएगा, एक बार डेसिमल यहाँ पे आएगा, मतलब टू पॉइंट थ्री वन आ जाएगा। टू पॉइंट थ्री वन क्या लीट, सॉरी लीटर अभी नहीं लिखेंगे, अभी लिखेंगे डेसीमीटर क्यूब। 2.31 क्या डेसीमीटर क्यूब हो गया। और मैंने क्या बताया आपको कि डेसीमीटर क्यूब रहेगा तो उसी को बोलते हैं लीटर, मतलब कि वन डेसीमीटर क्यूब बराबर होता है वन लीटर, ठीक है, याद कर लीजिए। वन डेसीमीटर क्यूब बराबर होता है वन लीटर। यहाँ पर हम डेसीमीटर क्यूब को लिख सकते हैं वन लीटर के फॉर्म में, तो टू पॉइंट थ्री वन लीटर। तो यही होगा आपका सेकेंड आंसर, मतलब capacity of the cylinder in litres is two point three one litre. Thank you so much for watching, bye.